नमस्ते दोस्तों स्वागत है आपका मेरे चाइनल में तो आज हम इन गमलों पर पेंटिंग करने वाले हैं ये एक सिंपल ऐसी ब्लैक कलर के बहुत सारे हैं मेरे पास पहले आपने देखा होगा मैंने पहले भी काफी सारी पेंटिंग्स किया इनके उपर तो मुझे क्योंकि क करना ये सब चीजे पसंद है तो मैं इनी पर कुछ न कुछ पेंटिंग बनाते रहते हूं उससे हमारे ये डियाइवाई हो जाते हैं प्लांटर और जब आप इनको गार्डेन में रखते हैं तो निनका लुक भी बहुत अच्छा लगता है अलगी दिखाई देते हैं तो इ सब्सक्राइब कर दिखे और कमें ना इतना मन्न नहीं कर रहा है गर्मी में तो ये थोड़ा सिंपल टाइप का पर ये कुछ अलग लग रहा है विल्कुल मैंने पहले सब्सक्राइब कर देना आप लोग भूल जाते हैं तो पहले जाके जल्दी से सब्सक्राइब और लाइक कर दीजे और कमेंट करके बताईएगा आपको कैसा लगा यह आइडिया यह डिजाइन पेंटिंग कैसी लगी तो आप मुझे बताना तो यह देके साइट में मैंने पह थोड़ा हाइलाइट करूंगी तो बहुत अच्छा अलगी लुक आएगा बिल्कुल यह देके स्टाइट से अब इसके उपर में पिंक कलर का यूज करूंगी और यह दो बिल्कुल तो आप लोग देखना भी आगे सा पाइनल लृक कैसा लग रहा है पूंकि अभी बाहर का जो हमारा एरिया है उसमें काफी धूप आती है तो इसलिए मैं ज्यादा इनको डैकॉरेट नहीं करती हूं यह ज्यादा डैकॉरेट करूँए तो सारा जो है धूप से बारिश से सब खराब हो जाएगा क्योंकि खुला है हमारा आगे का पोर्शन तो इसलिए मैं इस पर करर का ही जादतर यूज़ करती हूं और अभी हम ग्रीन नैट का भी यूज़ करने वाले हैं अपने फोधों के लिए उपर गार्डन बनाएंगे तो मैं आपको दिखाऊंगी कि हमने कैसे लगाई और कौन सी वाली ग्रीन नैट लगाई भी क्योंकि अब गर्मी बहुत जादा हो रही है प्लांट्स विचारे सूख रहे हैं गर्मी से तो इसलिए हम सोच रहे हैं कि ग्रीन नैट का यूज़ कर लेंगे तो अब जब लेके आएंगे तब मैं आपको सारा दिखाऊंगी कैसे हमने लगाया कि आसे कौन सी लेके आएं और आप लोगों में से कितने लोगों को पेंटिंग करने का शौक है पेंटिंग यह ऐसी चीज़े ग्रेटिविटी और लाइक जरूर कर देना आपके लाइक से मुझे बहुत खुछी मिलती है कमेंट करते हैं लाइक करते हैं तो यह देखे इस पे मैंने रैड कलर का डिजाइन दिया है उपर से एक एक लाइन उभार कर और बीच में जो बनाया था उसमें मैंने पिंक कलर का यूज किया है ऐसे ही मैं इस वाली इधर वाली साइड भी ऐसे ही बनालूंगी यह देखे ऐसे जुक से पुब बनाया है झाल झाल झाल